हेलो गाईज वेलकम बाक तो माई यूट्यूब चानल और मैं उमीद करती हूँ कि आप सब लुक स्वस्थ होंगे आपके बच्चे हेल्दी होंगे और आपकी फैमिली अच्छी होगी तो आज का हमारा टॉपिक है कि बच्चों को ब्रश कब से कराया जाए बच्चों के दात नहीं कराई है तो आपको बिल्कुल भी ढरने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने अपने बच्चे की ब्रशिंग दो साल की उमर से स्टार्ट करी थी आप छोटा वाला ब्रश ले सकते हैं चोटी ब्रिसल्स वाला और आप उसको तब ब्रश करवाईए जब आप उसको नहला तो आप भी उसको बस मंकी की तरह कोशिश करिए कि वो आपको कॉपी करें तो आप उसे चोटे बच्चे को दो साल की बच्चे को तो ऐसे ट्रेन करा जा सकता है ब्रश करने के लिए और दो साल की उमर कोई लेट नहीं है ब्रशिंग स्टार्ट करने के लिए इस जस्ट फा आपने बच्चा पैदा करा है, मॉन्स्टर नहीं जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, तो और बागे जिन मदर्स का मन है कि वो जल्दी ब्रशिंग स्टार्ट करें, उनके लिए भी कोई रिजिडिटी नहीं है, ऐसे फिंगर में इंसर्ट करके एक ब्रश आता है, इंसर्ट करने क आतों से टंग में और वो मू में कर सकती है, उससे ब्रश कर सकती है, और बच्चे यूज्वल आप उसमें पेस्ट वगर लगाने के आपको जरूरत नहीं है, बस ऐसे ही आप उसको बेर फिंगर से ही मतलब की वो लगा करके, ब्रश लगा करके पहन करके आप कर सकती है, उस बच्चों को ब्रश कैसे करा हूं मेरा तो बड़ा मन करता है कि मैं अपने बच्चों का मुझ साफ रखूं तो उनके लिए यह सल्यूशन है कि एक गीले कपड़े में पानी ले करके आप निचोड़ दीजे और उसके मुझ को उससे जबान को उससे साफ कर दीजे फिर तेल लीजे दूसरे साफ कपड़े में और बच्चे की टंग में उसको कड़वे तेल से आप वाइप कर सकती है बच्चे की टंग तो उससे आपके बच्चे का मुझ साफ हो जाएगा और एकदम आपका बच्चे का मुझ तरो ताजा फ्रेश ब्रेथ हो जाएगी आपके ब भाइ यूजियली 2 साल तक के बच्चों के मुझसे बद्बू नहीं आती है, शायद 4-5 यहर अन्वर्ड के बच्चों के मुझसे बद्बू आये तो उसके लिए प्रॉशिंग है नुट्प आराम से असल्ली से स्टार्ट करिये प्रॉशिंग अपने एक्सपेरिंसे वीडिय में कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा और हां मेरे चान को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा जिसे कि मैं आपके लिए बहुत सिंपल बहुत सटल विडियो लाती रहूं आपी छुट-छुटी प्रॉब्लम सॉल्व करती रहूं थांक यू